एलो चिल्डरेंग, वेलकम टू असा एजुकेशन, आज हम करेंगे 11 क्लास की हिंदी की किताब अंतरा का पहला चैप्टर इद गहा, इसके हम करेंगे प्रिशन उत्तर, तो आएए देखते हैं आपका पहला प्रिशन क्या है, आपका पहला प्रिशन है इद का कहानी के उन प् हैं इद आने पर, तो आएए इसका देखते हैं क्या उत्तर होगा, तो इस प्रिसंग में इद के अपसर पर ग्रामी और परवेश का उल्लास प्रिकट होता है, तो यह जो प्रिसंग हैं से पता चलता है कि गाउं के लोग कितने खुश हैं, तो रमजान के पूरे 30 रोजों क इद आई हैं और कितना मनोहर, कितना सुहाबना प्रवात है, बहुत सुन्दर सुबह है, ब्रिकशों पर कुछ अजीव हर्याली है, खेतों में कुछ अजीव रोनक है, आसमान में कुछ अजीव लालिमा है, तो आज का सूर्य देखो कितना प्यारा कितना शीतल है, मानो संस जाने हो रहे हैं तपने बटन लगाने के लिए ताकी वह अपने बटन लगा सके मेले में जाने लिए तो किसी के जूते काफी कड़े हो गया रखे रखे तो वो उनमें तेल डालने के लिए घर भागते हैं जल्दी जल्दी बैलों को सानी पानी देदें पतानी कितना बक्त लग जाएगा महासे आते आते तो इद गहां से लोटते लोटते तो पहर हो जाएगी और रोज इ क्या हो रहा है सब लोग बहुत खुश हैं जानी के तैयारियां चल रही हैं बच्चे हैं वो अपनी गुलक मैंसे पैसे निकाल के गिन रहे हैं देख रहे हैं कितना कितने पैसे हैं वो कितना एंजॉय कर सकते हैं मेले में जाकर क्या क्या ले सकते हैं जिनके कुरते में बट कि पता नहीं इदगाह से लोटते लोटते कितना टाइम लग जाएगा तो रोज वो कहते थे इद आएगी इद का नाम रखते थे आज इद आ गई लोग मेले में जाने की तैयारियां कर रहे हैं यह सारी चीजें जिन से प्रिकट होता है कि ग्रामियोग परवेश का जो लास ह कितना चरम सीमा पर यहीत आने पर इद गाहा गानी के उन प्रिसंगों और लेकिजिए जिन से इद के अपसर पर घ्रामियोग परवेश का उलास परक़खत होता हैं तो ये सारी चीजे हैं जिन से पता चलता है कि काओं के लोग कितने प्रिसंद हैं इदाने पर इदगा जाने के लिए फिर आपका अगला प्रिशिन है उसके अंदर प्रिकाश है बहार आशा विपत्ति अपना सारा दलबल लेकर आए हामित की आनंद भरी चित्वन उसका करना देता है तो यहां पर क्या कहा गया है कि जीवन में आशा का प्रिकाश सदेव फैला रहता है तो उसके अंदर प्रिकाश है मतलब जीवन में आशा का प्रिकाश की ये काम होगा हमारे अंदर अगर आशा है हम निराश नहीं है तो हमारा काम अवश्य हो जाता है तो उस किसी काम को करने की उम्मीद है कि हम यह काम कर लेंगे तो वह जो हमारे अंदर आशा रूपी प्रिकाश है हम उस काम को कर लेते हैं हमें जीवन में आगे बढ़ाता है तो आशा रूपी प्रिकाश हमें निराश्या के ज़रों से बाहर ले आता है और जीवन में हमें आगे कि मनुश्य समझी नहीं पाता है कि उसे क्या करना चाहिए तो ऐसे में आशा की कि रैड़ उससे बिषम परिस्थितियों से बहार निकाल लेती है लेकिन अंदर उसको उमीद है कि वो ये काम कर लेगा तो क्या होता है वो बिषम परिस्थितियों में भी जो उसके विप्रित परिस्थितियां होती है उससे भी वो बहार निकलाता है मतलब वो काम कर लेता है जो ब्यक्ति निराशावादी होता है वो कभी आगे नहीं बहुत सकता तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो हमेशा ये कहते हैं कि एक मैं नहीं कर पाऊंगा तो अगर तुमने मन में सोची लिया कि नहीं गर पाऊगे तो वो काम कभी नहीं होता तो ऐसे व्यक्ति क्या होते हैं अपने जीवन से हार मान लेते हैं और लगना चोग देते हैं काम करना ही चोग देते हैं मगर जिस मनुष्य ने आशा का दामन थाम लिया वो कभी हार नहीं मानता और निरंतर आगे वर्गता चला जाता है क्योंकि वो जानता है कि उसकी जो मेहनत है वो अवशी ही रंग लाएगी मतलब उसकी जीत होगी तो यही आशावादी सोच उसे बाहर रिकाल लेती है और जीवन में निरंतर पिवर्णा सोथ पाता है मतलब वो जीवन में हमेशा ही आगे वर्गता चला जाता है लोग उससी पिवर्णा लेते हैं लोग उससे सीख लेते हैं कि हमें जीवन में कभी भी निराश नहीं होना चाहिए तो जो हामिद है उसके माता पिता उसके संग नहीं है उनकी मिरत्ती हो चुकी है लेकिन उसको अभी भी उमीद है कि उसके माता पिता अवशी ही लोटकर आएंगे क्योंकि वो छोटा बच्चा है उसको नहीं पता कि जो मरे हुए लोग होते हैं जो चले गए इस दुनिया से वो कभी नहीं आते लेकिन वो इसी आशा में जी रहा है कि उसके माता पिता अवश्य आएंगे और यही किराद उससे सदा प्रिसंद रखे हुए है तो वो अभावों की जिन्दगी जी रहा है उसके जीवन में बहुत कम जी रहा है उसको यहां जो अमीद इसके माता पिता आवश्य आएंगे उसके दिन अवश्य बदलेंगे तो उसकी यहीं उमीद जो है व्यवत स्थर्फी में जी रहा है जो वे विश्य में जी रहा स्थिसके और पैस सस्थी में बहुत deber emplee सा कुछ नहीं बिगाग पाती है अपका तीसरा कुश्यन है उन्हें क्या ख़वर थी कि चौधरी आज आखे बदल ले तो यह सारी एद महरम हो जाए इस कतन का क्या आश्य है इस पश्ट कीजिए मतलब उन्हें क्या ख़वर की चौधरी आखे बदल ले तो क्या मतलब हुआ गा तो गाओं के सभी चौधरी से पैसे उधार लेते हैं चौधरी से उधार लेकर इनके घर में तोहार मनाया जाता है तो उन्हें क्या ख़वरे कि चौधरी आखे बदल ले आखे बदल ले मतलब चौधरी मना कर दे नाराज हो जाए उन्हें पैसे ना दे तो यदि चौधरी किसी बात पर नाराज हो जाए तो उन्हें पैसे उधार देने से इंकार कर सकता है मना कर सकता है तो उसकी नाराजगी उनके तोहार को नश्ट कर सकती है अगर पैसे ही नहीं होंगे उनके पास तो कैसे तोहार मनाएंगे तो घर में शोक का बातावर और चा सकता है अता चौधरी से इनकार को बताने के लिए लेखकनी है कथन लिखा कि चौधरी आज आखे बदल ले तो क्या होगा ये इद क्या होगा महरम में बदल जाएगी मतलब जो इद है जो इद में खुशियां होती है वो महरम में तबदील हो जाएंगी महरम कैसा तोहार होता है दुख का तोहार होता है तो उनकी जो खुशियां है वो मातम में बदल जाएंगी तो गाउं के सभी चौदरी से पैसे उधार लेते हैं चौदरी से उधार लेकर उनके घर में तोहार मनाया जाता है यदि चौदरी किसी बात पर नाराज हो जाए तो उन्हें पैसे उधार देने के लिए मना कर सकता है उसकी नाराजगी उनके तोहार को नश्ट कर सकती है तो घर में शोक का बाता पर चा सकता है मतलब सभी लोग दुखी हो सकते हैं क्योंकि उनका तोहार नहीं बन पाएगा अगर चौधरी आखे बदल ले मतलब उनको पैसा न मातम में बदल जाएगा मातम में बदल जाएगा आपका अगला प्रिशिंग मानो भात्रत्य का एक सूत्रिन समस्ता आत्माओं को एक लड़ी में प्रेविय हुए है इस कथन के संदर में सपष्ट कीजिए कि धर्म तो उगता नहीं जोगता है अंसर होगा एद में क्या होता ह है नवाज अदा करते हुए सभी लोग एक पंग्ती में बैठकर नवाज पर गए हैं तो प्रितेग पंग्ती के पीछे उसी तरह अन और पंग्तिया भी हैं मतलब सभी पंग्तियों में बैठे हुए हैं और नवाज पर गए हैं तो जब नवाज परी जाती है तो क्या होता है सभी लोग एक साथ जुकते हैं एक साथ उठते हैं कोरते हैं नीचे होते हैं सबी मनुश्यों को आपस में जोग देता है ये एक सात मिलक苏ग प्रातना करते हैं किसी के Stroh में किसी के लेकर कोई शत्रता नहीं होती सभी आपस में भाई चारा रखते हैं कोई किसी से नफरत नहीं करता सबके मन एहंकार से रहित होते हैं और श्रद्धा से युक्त होते हैं बहुत श्रद्धा भाव से बोलो नमाज पगते हैं सब उसमें भाई भाई हो जाते हैं तो ह कह सकते हैं कि धर्म जो è वह बोधु जोगता नहीं बलकि जोगता है यह कभी किसी को लगने तपा शत्रता रखने का संदेश नहीं देता उसकी हka उव्डेश में मनुश्यों को आपस में जोगे रखने का प्रयास किया जाता है तो यहां इद में जब नमाज पढ़ी जाती है तो सभी लोग नमाज पढ़ते हैं एक साथ उठते हैं जुकते हैं एक साथ उठते हैं तो ऐसा लगता है कि सभी लोग आपस में एक सूत्र से बंधे हुए हैं तो नमाज पढ़ने का एकी समय होता है, एकी तरीका होता है, सब लोग एक साथ मिलका प्रातना करते हैं, तो ऐसा लगता है कि सभी के मन में कितनी अधिक श्रद्धा है, और सब के मन में एहंकार की भावना, किसी के मन में एहंकार की भावना नहीं है, उस समय सभी लोग भाई नहीन हgy दो हुवाई हो जाते हैं तो हम कह सकते हैं कि धर्म जो है वो備 जोगे होता है या दूसरे को कभी तोगने की प्रिखना नहीं देता कभी तोगता नहीं है तो या कभी किसी 살лы लगने का संदेश नहीं और जो धर्म होता हैं किसी भी हम में यह नहीं कहते कि आपस में लगव या आपस में शत्यता रखो भर्ब जो होता है वो सब सब को एक सूत्र में बांधे रखता है उसकी सुत्री और मनुशे कicket में कौई अगर्यास किया जाता है तो हम कह सकते हैं कि धर्म जोगता नहीं जोगता है इदगा कहानी के शीलशक का और चित सिद्ध कीजिए क्या इस कहानी को कोई अन्य शीलशक दिया जा सकता है मतलब इस कहानी का जो ये शीलशक के ईदगा क्या ये सही है या इसका कोई और भी शीलशक हो सकता है आंसर होगा ईदगा कहानी का शीरशक बल्कुल ओचित है मतलब जो ईदगा कहानी का शीरशक रखा गया है बल्कुल सही है क्योंकि यह जो कहानी है वो शुरू से अंतक ईदगा के बारे में ही बताती है तो मेरे ठ्याल से जो यह शीरशक है बल्कुल सही है इस कहानी में हमें शुरू से ईदगा जाने के लिए लोगों के हर्श को अलास को दिखाया गया है कि लोग कितने प्रिसन है ईदगा जाने के लिए तो गाओं के लोग कैसे ईदगा में जाने के लिए प्रिसन हैं और बच्चे भी ईदगा जाने के लिए अतंत उसाहित नजर आ रहे हैं तो पूरी कहानी में हमें एदगाह के बारे में ही बताया गया है कि लोग मेले में जाने के लिए कितने खुश हैं जहां तक हामित की बात की जाए बहुए अपनी बुरी दादी के साथ बहुती प्रिसन हो बहुती प्रिसन है तो बुरी दादी के पास ज्यादा पै क्या देगी किसी तरह वैं हमित को क्या गरती हैं तीन पैसे लेती हैं हमित को मैला घूमने जाता है मेले मैं पहुंचने के बाद अन बच्छों जो अन्य बच्चे वह तो खिलुना लेते हैं लेकिन हमित का मन जो बिल्कुल नहीं लड़ चाला है इन सब खिलुनitel को देखकर तो वो कुछ ऐसा लेना चाहता है जिससे कि दादी मा की मदद हो सके उसको अपनी दादी की बहुत चिंता है तो उसको पता है कि दादी जब खाना बनाती है तो उनके हाथ जल जाते हैं तो वो मेले से क्या करता है चिम्टा लेता है अपनी दादी के लिए ताकि दादी के कारे में कि उसने चिम्टा क्यों लिया तो दादी को अपने बेटे पर अपनी जो पोता है उस पर बहुत अधिक गर्ब होता है और उनको खुशी के आंसु निकालाते हैं तो यह पूरी कहानी जो है इद गाहा के इल्दिग्रदी घूमती है तो यह जो शील्षक रखा गया है बिल्कुल ही ठीक रखा गया है इसलिए यह शील्षक बिल्कुल और चित्ते पूर है तो इस कहानी का शील्षक और कुछ भी हो सकता है जैसे कि कहानी का शील्षक हामिद और उसकी बूरी दादी दादी के लिए चिम्टा हामिद और चिम्टा इस तरह से अन्य शील्षक भी हो सकते हैं तो इस कहानी के और शीलशक क्या हो सकते हैं हामिद और उसकी बूरे दादी दादी के लिए चिम्टा हामिद और चिम्टा लेकिन जो इदगार रखा गया है कहानी का शीलशक वो पूरी तरह से सही है तो यहां तक हमने आपको प्रिश्ण करवाएं इसके आगे के प्रिश्ण हम आपको करवाएंगे अगली वीडियो में तो आप इनको अच्छे से समझकर याद कर लीजिए और हमारे चाल असा एजुकेशन को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना बिलकुल मत बूला करिए थैंक यू